नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। बहुत स्वागत है आपका Bharat@9 के एक और एडिशन में। और इस एडिशन में हम बात करेंगे दमघोटू प्रदूषण की, क्योंकि इस पर चर्चा करना बनता है, क्योंकि देश का मुद्दा है, जनता का मुद्दा है, आवाम का मुद्दा है, उन लोगों का मुद्दा है जो इस दमघोटू प्रदूषण में सांस लेने के लिए मजबूर हैं। लेकिन इस प्रदूषण के साथ साथ सियासत भी खूब हो रही है, चाहे वो दिल्ली की सरकार हो, चाहे वो केंद्र सरकार हो। सुप्रीम कोर्ट लगातार फटकार लगा रहा है, उसके बावजूद भी हम देख रहे हैं कि अरविंद केजरीवाल रोजाना आते हैं, स्क्रिप्ट वही रहती है, वही रटा रटाया जो भाषण है पढ़ देते हैं। ऐसा मैं नहीं कह रही हूं, ऐसा बीजेपी कह रही है। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने यमुना की सफाई को लेकर एक्शन प्लान तैयार किया है। केजरीवाल कहते हैं कि सरकार जगह-जगह सीवर कनेक्शन करेगी और उम्मीद है कि फरवरी 2025 तक यमुना साफ हो जाएगी। गौर करिएगा, फरवरी 2025 तक, यानी कि अभी हमें 3 साल और इस दम घोटू प्रदूषण में जीना होगा। केजरीवाल ये क्यों नहीं समझते कि इस प्रदूषण की वजह से आम जनता को कितनी तकलीफ हो रही है, बच्चे, बुजुर्ग, जो मरीज हैं उन्हें कितनी तकलीफ हो रही है। शायद केजरीवाल को दिखाई नहीं देता। केजरीवाल की इस नई डेडलाइन पर बीजेपी ने तंज कस दिया है। दिल्ली बीजेपी ने केजरीवाल के अलग-अलग समय पर यमुना की सफाई को लेकर किए गए वादों का वीडियो जारी कर लिखा, स्क्रिप्ट वही, तारीख नहीं। यमुना जी की सफाई को लेकर मुख्यमंत्री केजरीवाल का हर साल वही झूठ।
सभी दिल्लीवासी चाहते हैं, दिल्लीवासी क्यों, सभी देशवासी चाहते हैं कि दिल्ली से गुजरते वक्त यमुना साफ रहनी चाहिए, यमुना साफ होनी चाहिए। सत्तर साल लगे यमुना को इतना गंदा होने में। ये सत्तर साल का जो खराब किया हुआ सारा काम है, ये दो दिन में तो ठीक नहीं हो सकता। तो मैंने इस वाले चुनाव में जब दिल्ली का चुनाव लड़ा था, मैंने प्रॉमिस किया था दिल्ली वालों की कि अगले चुनाव तक मैं यमुना को साफ कर दूंगा और अगले चुनाव के पहले मैं भी यमुना में डुबकी लगाऊंगा और आप सब लोगों को यमुना के साफ पानी में डुबकी लगवाऊंगा। यमुना को साफ करने के लिए हम लोगों ने पूरा जोर शोर के साथ युद्ध स्तर के ऊपर काम शुरू कर दिया है। यमुना को साफ करने के लिए छः एक्शन पॉइंट्स हैं स्पेसिफिक, और इन छः के छः एक्शन पॉइंट्स पे मैं लगातार मॉनिटरिंग कर रहा हूँ।
दरअसल हर साल दिल्ली के आसपास के इलाकों में और दिल्ली में अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर तक एक प्रदूषण की जो परत है वो छाई रहती है, जिसकी वजह से आम लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। आने वाले समय में और ज्यादा दिक्कतें हो सकती हैं, लेकिन हर साल वही सियासत हम देखते हैं, होता कुछ नहीं है। कहा तो जाता है कि हम कर रहे हैं, इस पर काम लगातार बना हुआ है, लेकिन होता क्या है वो तो तस्वीरों में आप देख ही सकते हैं। यमुना की अगर आप तस्वीरें देखेंगे तो आपको नजर आ जाएगा। हाल ही में छठ पूजा का आयोजन होना था, जो कि नदियों में होता है, घाटों में होता है, या फिर आजकल लोग अपने घरों पर ही एक ऐसा पुल तैयार करते हैं जिसमें वो खड़े हो सके उन पानी में और डूबते सूर्य को और उगते सूर्य को अर्घ दे सके। लेकिन दिल्लीवासी चाहते हैं कि वो यमुना नदी में जाए और वहां पर इस छठ पर्व का आयोजन भव्य तरीके से हो। पिछला साल निकल गया क्योंकि कोरोना काल था, लेकिन इस बार कोरोना के मामले बहुत कम थे। लोगों ने सोचा कि नदी किनारे एक अच्छा मौका हमें मिल जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हो पाया क्योंकि जो यमुना थी वो यमुना दिखाई नहीं दे रही थी। ऐसा लग रहा था कि बर्फ की मोटी जो चादर है वो यमुना नदी पर बिछी हुई है। वो बर्फ नहीं है, वो इतना गंदा केमिकल है जिससे प्रदूषण का स्तर हाई लेवल पर है। AQI दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। नोएडा, गाजियाबाद, गुरुग्राम, फरीदाबाद की मैं बात करूं तो यहां पर प्रदूषण की हद हो गई है। पॉल्यूशन पॉल्यूशन है, लेकिन सॉल्यूशन कहीं नहीं। तो हाल ही में छठ पूजा के दौरान कुछ तस्वीरें सामने आई थी जिसमें श्रद्धालु यमुना में जमे हुए झाग के बीच पूजा कर रहे थे। इसके बाद केजरीवाल सरकार लगातार घिरी हुई थी। इस बीच मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने यमुना की सफाई का एक्शन प्लान बताते हुए मौजूदा समय में औद्योगिक कचरे की सफाई अभी महज कागजों में ही होती है, इस मामले में सख्ती बरती जाएगी, ये कहते हैं। आगे वो कहते हैं कि जिन उद्योगों से कचरा नहीं भेजा जाएगा उन्हें बैन करने की कार्रवाई भी की जाएगी। केजरीवाल आगे कहते हैं कि वर्तमान समय में दिल्ली के सीवर को यमुना में गिराया जाता है। अभी 600 MGD सीवर साफ करने की क्षमता है। उन्होंने कहा कि नए सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट तैयार किए जा रहे हैं और मौजूदा प्लांट की क्षमता बढ़ाई जा रही है। इसके अलावा ट्रीटमेंट प्लांट की तकनीक बदलने का काम भी किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि दिल्ली में 4 नालों का पानी यमुना में गिरता है। नई तकनीक के माध्यम से यमुना में गिरने वाले चारों नालों को वहीं से साफ करवाया जा रहा है। सीएम केजरीवाल यहीं नहीं रुके, वो कहते हुए नजर आए कि सीवर का कनेक्शन नहीं लेने पर घरों से निकलने वाली गंदगी नालों में बहा दी जाती है। इस समस्या को देखते हुए दिल्ली सरकार सीवर कनेक्शन करेगी। इसके लिए लोगों से बहुत कम चार्ज भी लिया जाएगा या फिर मुफ्त में भी हो सकता है, क्योंकि दिल्ली सरकार की आदत है मुफ्त में सारी चीजें बांटने की। केजरीवाल ने कहा कि यमुना पार सीवर नेटवर्क पूरी तरह से तैयार किया जा चुका है, लेकिन अभी बहुत से लोगों ने कनेक्शन नहीं करवाए हैं। बहुत तारीफें करते हैं, स्मॉग टावर की भी बहुत तारीफें की थी, लेकिन स्मॉग टावर का कितना असर हो रहा है तस्वीरें तो आपके सामने ही हैं। केजरीवाल कहते हैं कि उम्मीद है कि फरवरी 2025 तक यमुना नदी को हम साफ कर लेंगे। टाइमलाइन पूरी तरह से तैयार है, यमुना साफ होकर रहेगी।
आठ साल की सरकार और कहते हैं कि यमुना 2025 तक साफ होगी, यानी कि इन आठ सालों में आपने क्या किया? कुछ नहीं।
अब इस समय मौसम करवट ले रहा है तो सबसे पहले तो जो लोग सोचते हैं कि नहीं उन्हें कोई मौसम से दिक्कत नहीं होगी मौसम पलटने से, तो सबसे पहले अब सब लोग गर्म कपड़ा पहनने शुरू कर दें। बहुत लोगों को देखा जाता है खाली टी शर्ट पहने घूम रहे हैं, उनको लग रहा है उनके ऊपर असर ही नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहले तो लोग गर्म कपड़े पहने, गुनगुना पानी पिएं और जो भी सब्जी लें ताज़ी सब्जी कोशिश करें खाएं, फ्रिज के रखी हुई सब्जी ना खाएं, खाना भी गर्म करके खाएं। और मेरा मानना तो ये है कि सुबह का खाना सुबह और दोपहर खाना दोपहर और रात का खाना रात में गर्म करें या ताज़ा बने तभी खाएं। जो फ्रिज का रखा हुआ खाना है या फ्रिज के रखे हुए फल हैं ये कतई न लें, ठीक है। और गर्म कपड़े पहने ज़रूर, ऐसा नहीं केवल टी शर्ट पहने घूम रहे हैं। मेरे हिसाब से प्रदूषण पे मेरी चले तो मैं तो यही कहूँ कि सबसे पहले तो मेरे हिसाब से तो सबसे पहले ये कहा जाए कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग पैदल चलें या साइकिल का प्रयोग करें।
प्रदूषण पे क्या कहेंगे आप डॉक्टर साहब?
प्रदूषण इतना बढ़ता जा रहा है, देखिए दिल्ली में क्या हुआ कि एक हफ्ते के लिए छुट्टी कर दी गई, मतलब एक हफ्ते के लिए दिल्ली में पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया गया, बंद कर दिया गया, कोई निकल ही नहीं पा रहा, लॉकडाउन की तरह कर दिया गया। तो क्या यही नौबत लखनऊ में आने वाली है? मैं तो चाहूँगा ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर ज़रा से दूरी जाना है, मान लीजिए कहीं किसी नखास तक जाना है तो पैदल जाए, साइकिल लें साइकिल से जाए। हर आदमी लिए गाड़ी, हर आदमी लिए कार घूम रहा है। तो मैं तो यही चाहूँगा, मेरी तरफ से अगर कोई कहता है तो मैं तो सिर्फ यही जवाब दूंगा कि अगर थोड़ी दूर जाना है किसी को तो लोग पैदल चलें, उससे स्वास्थ्य भी सही रहेगा, उस उनका चलने से हार्ट भी सही रहेगा और पॉल्यूशन भी कम होगा।
इसमें कोई शक नहीं है कि पॉल्यूशन दिन ब दिन बढ़ रहा है और घातक बीमारियां भी सामने आ रही हैं। मौसम विभाग भी बहुत चिंतित है। हाल ही में ही दिल्ली के अंदर आपने देखा कि क्या मामले नज़र आए हैं और वायु की गुणवत्ता को लेकर मौसम विभाग बहुत चिंतित है और अभी uttar pradesh के उनतीस ज़िलों में पराली से हुए प्रदूषण के बारे में भी हमारे सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय ने भी मजबूती से कदम उठाए हैं और लोगों को और शासन प्रशासन को भी आदेशित किया है। भारतीय दंड संहिता और दंड प्रक्रिया संहिता में बहुत से प्रावधान हैं और एनवायरमेंटल लॉ के अंदर भी बहुत सारे प्रोविज़न हैं जिनसे जिनके तहत दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा सकती है और उनको दोषी ठहरा ठहराया जाकर उनसे जुर्माना वसूल किया जा सकता है। और ये जो प्रदूषण फैल फैलाने वाली जो मिल्स हैं, भट्टे हैं, इन सबसे इनको दोषी मानते हुए जुर्माना वसूला जाए और इनको उस स्थान से हटाया जा सकता है।
और इसी दौरान सियासत भी देखने के लिए मिली। सियासत आज नहीं हुई, बहुत दिनों पहले से हो रही है। छठ पूजा से ही सियासत जो है वो देखने के लिए मिल रही है।
देखिए, अगर बात की जाए तो दिल्ली में सरकार आम आदमी पार्टी की है, लेकिन केंद्र सरकार भी बहुत सारी चीजों में कई सारे अधिकार केंद्र सरकार के पास हैं दिल्ली के, और कई ऐसी चीजें हैं जो एमसीडी के पास है। एमसीडी में आम आदमी पार्टी का कब्जा नहीं है, तो ऐसे में बीजेपी सरकार पर भी सवाल उठते हैं। आम आदमी पार्टी बीजेपी पर आरोप लगाती है, बीजेपी आम आदमी पार्टी पर आरोप लगाती है। बीजेपी के अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने एक वीडियो जारी कर मुख्यमंत्री केजरीवाल को घोषणा मंत्री बता दिया है। वो कहते हैं कि मैं धन्यवाद देना चाहता हूं मुख्यमंत्री को जो उन्होंने एक बार फिर यमुना को साफ करने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि 2013, 2014, 2015, 2017, 2019 और 2020 में मुख्यमंत्री ने यही दोहराया था कि यमुना साफ हो जाएगी। दावा करते हुए कहा कि केंद्र ने दिल्ली सरकार को एसटीपी के लिए करीब करोड़ों रुपए दिए जो आज तक नहीं लग पाए हैं। आदेश गुप्ता ने कहा कि आज उन्होंने फिर यमुना को साफ करने की घोषणा कर दी है, इसलिए आपको बधाई हो।
ये छह पॉइंट्स का एक्शन प्लान है जिसके ज़रिए हमारे इंजीनियर्स और ऑफिसर्स को पूरी उम्मीद है कि हम 2025 फरवरी तक यमुना को ज़रूर साफ कर लेंगे। एक एक पॉइंट पे मेरी नज़र रहेगी, एक एक पॉइंट पे स्पेसिफिक माइलस्टोन्स बनाए हैं कि ये काम अगले एक महीने में क्या होगा, फिर दो महीने में कितना काम होगा, फिर अगले चार महीने में कितना काम होगा, पंद्रह दिन में माइलस्टोन्स हैं। इसके ऊपर मैं बड़ी कड़ी नज़र रखूँगा। इसकी टाइम लिमिट्स को हम वो नहीं होने देंगे और मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि जल्द ही हम सब दिल्ली वालों का सपना पूरा होगा यमुना।
मैं धन्यवाद देना चाहता हूं दिल्ली के घोषणा मंत्री, सॉरी, दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल जी को, जो आज उन्होंने दिल्ली की लाइफलाइन यमुना नदी की सफाई की दोबारा से घोषणा की है। मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि आज से सात वर्ष पहले 2013 में और फिर 2014 में, फिर 2015 में और उसके बाद 2017, 2019 और 20 में दिल्ली के मुख्यमंत्री साहब ने यही घोषणा की थी, यही दोहराया था कि हम यमुना जी को साफ करेंगे, दिल्ली का हर नागरिक उसमें डुबकी लगाएगा और वो लंदन की टेम्स नदी जैसी साफ हो जाएगी।
अब केजरीवाल इस पर चुप कैसे बैठते? केजरीवाल ने ट्वीट किया और वीडियो भी जारी किया और कहा कि बहुत सारा खराब काम किया है, वो दो दिन में तो ठीक नहीं हो सकता, इसलिए मैंने इस चुनाव में वादा किया था कि अगले चुनाव तक यमुना को साफ कर दूंगा। केजरीवाल ने कहा कि अगले चुनाव में आप सबके साथ मैं भी डुबकी लगाऊंगा। केजरीवाल ने कहा कि मैं जो कहता हूं वो करता हूं, अपनी जुबान पर पक्का हूं। अब आपको जरा समझा देते हैं कि दिल्ली में यमुना कितने किलोमीटर तक बहती है। यमुनोत्री से इलाहाबाद तक यमुना नदी 1370 किलोमीटर तक का सफर तय करती है। वजीराबाद और ओखला के बीच 22 किलोमीटर का हिस्सा है, जो यमुना की कुल लंबाई के 2.2% से भी कम है। नदी का ये 22 किलोमीटर हिस्सा पूरी नदी में 80% प्रदूषण के लिए जिम्मेदार है।
अंदाजा आप लगा सकते हैं कि सिर्फ ये जो 2% का हिस्सा है वो भी 80% प्रदूषित करने के लिए जिम्मेदार है यमुना नदी को, यानी कि जिम्मेदारी किसकी है? दिल्ली सरकार की। तो सवाल दिल्ली सरकार से होता है, लेकिन दिल्ली सरकार इस पर तुरंत नाट जाती है और कहती है कि पहले की सरकारों ने बहुत गंदगी बहाई है तो इसे साफ करने में समय लगेगा। चलिए अब इस मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कुछ खास कहा है, क्या टिप्पणी रही है, क्योंकि मामला सुप्रीम कोर्ट में भी गया, वो भी आपको बता देते हैं। हम संकट की स्थिति में हैं और हम नए उपायों के साथ नहीं जा सकते, हम एक नई छवि बनाना शुरू नहीं कर सकते हैं, कोर्ट ये कहता है। क्या आप संवैधानिक रूप से सहमत हैं कि पराली जलाना प्रमुख कारण नहीं है और इसका कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है? दिल्ली आने जाने वाले सभी वाहनों के प्रवेश पर प्रतिबंध क्यों नहीं लगाया जाए? जस्टिस कांत कहते हैं कि दिल्ली सरकार का हलफनामा किसानों को कोसने के बारे में है। वहीं दिल्ली सरकार के जो वकील हैं कहते हैं कि इस तरह के बेकार के बहाने हमें आपके द्वारा जुटाए गए राजस्व और लोकप्रियता के नारों पर खर्च का ऑडिट कराने के लिए मजबूर करेंगे। पंजाब सरकार से कहा जाता है कि आपने कहा है कि आप पराली जलाने वाले किसानों को सजा दे रहे हैं, लेकिन प्रोत्साहन के बारे में क्या, उन्हें कैसे विकल्प दिया जाए? ये सवाल लगातार पूछे जा रहे थे दिल्ली सरकार से, हरियाणा सरकार से और पंजाब सरकार से। सीजेआई कहते हैं कि हमें उम्मीद नहीं थी कि इस तरह से आपात बैठक होगी। निर्माण, बिजली, परिवहन, धूल, पराली जलाने जैसे मुद्दे हैं। बनाई गई कमेटी से पूछें और कल शाम तक कार्य योजना को कैसे क्रियान्वित करना है ये तय करें। कल शाम तक यानी कि जब सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई थी उसके बाद, लेकिन हुआ कुछ नहीं है, हो वही रहा है जो पिछले कई सालों से हो रहा है। सरकारें आती हैं, बयान जारी करते हैं, ट्वीट करते हैं, वीडियो शेयर करते हैं, उसके बाद सिर्फ और सिर्फ वाहवाही लूटते हैं और विज्ञापनों पर खर्च करते हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि लोग कितनी तकलीफ झेल रहे हैं।
इस समय सबसे ज़्यादा आँखों में जो जलन सी होती है, हम सुबह को घर से निकलते हैं, पहले जाते थे पार्क वगैरह में, पिछले आठ हफ्ते, एक हफ्ते से मैं नहीं जा रहा। और दीपावली के बाद से हम लोगों ने जो पटाखे छोड़े हैं, मेरे अपने जो विचार हैं उनको कहना, उससे वायु प्रदूषण ज़्यादा बढ़ा है। और दूसरा, इसको कम करने के लिए हमें चाहिए कि हम छोटे-मोटे काम के लिए घर से गाड़ियाँ लेकर जाते हैं, गाड़ियाँ ना लेकर जाएँ, थोड़ा बहुत अपना पैदल चलें, तो इससे वायु प्रदूषण कम हो सकता है। सरकार के साथ साथ हमें चाहिए कि इसमें हमें अपनी भी भागीदारी निभानी चाहिए।
वायु प्रदूषण एनसीआर के अंदर बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसमें हम जब सुबह उठते हैं तो कभी कभी आंखों में जलन होती है, सांस लेने में भी दिक्कत होती है। बाहर जब हम निकलना निकलना दुश्वार हो गया पॉल्यूशन की वजह से। और इस पर ना आपका जो भी है कानून है, प्रशासन है, कोई लापरवाही बरत रहा है, क्योंकि कोई इसके वो नहीं, जहाँ जाओ खुले में डस्ट है, आग धुआं हो रहा है, पॉल्यूशन जहाँ देखो वहाँ गंदगी है। पॉल्यूशन के मारे बाहर निकलना हमारा दुश्वार हो दुश्वार हो चुका है। और आपका सांस लेने में हम बाहर जाते हैं तो मास्क के बिना, अगर हम मास्क निकाल के थोड़ा घूमेंगे तो सांस लेने में दिक्कत होती है। मुश्किल से हम दिन में एक या दो घंटे के लिए बाहर निकल पाते हैं, अदरवाइज़ हमारा निकलना ही मुश्किल हो चुका है।
सर ये ज़्यादातर लोगों में बहुत ज़्यादा फैल रहा है, तो इसका मतलब कोई वो करो ना, जैसे प्रदूषण बहुत ज़्यादा हो रहा है, हमें भी दिक्कत होती है, आँखों में जलन होती है, फीवर भी हो जाता है इंसान को, पोल्यूशन कुछ ज़्यादा ही बढ़ रहा है।
मेरे हिसाब से एयर पॉल्यूशन इतना ज़्यादा हो गया है इस वक्त मतलब आंखों में जलन होती रहेगी, और सांस लेने में भी प्रॉब्लम, ऑलरेडी हम मास्क वास्क लगा के चल रहे हैं, उसके बाद इतना अगर हवा ख़राब रहेगी तो फिर प्रॉब्लम्स और बढ़ ही रही हैं। और आप सिगरेट पियो ना पियो, आप एक तरह से सिगरेट पी ही रहे हो, तो ये बहुत ख़राब चीज़ है जो चल रहा है इस वक्त। मुझे ऐसा लगता है लंग्स में प्रॉब्लम बढ़ेगी, ऑब्वियसली सबकी धीरे धीरे सब लंग्स की प्रॉब्लम्स बढ़ती चली जाएंगी, एंड then अदर ऑर्गन्स में भी वो फ़र्क पड़ता रहेगा, क्योंकि एक ऑर्गन अगर ख़राब हो रहा है बाकियों पे स्ट्रेस ज़्यादा पड़ेगा। तो मुझे लगता है ओवरऑल ये हर चीज़ के लिए ख़राब है। एंड इतनी स्ट्रेसफुल लाइफ में अगर सांस भी आप अच्छी नहीं ले रहे तो फिर तो मेंटल स्ट्रेस भी है।
तो दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण का कहर जारी है। ऐसे में जो एयर प्यूरिफायर है उसकी जो डिमांड है वो बहुत ज्यादा बाजारों में बढ़ गई है। केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा प्रदूषण पर नियंत्रण के लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं। बहुत सारी चीजें बंद कर दी गई हैं, चाहे वो कंस्ट्रक्शन बंद करना हो, चाहे वो स्कूल बंद करना हो, शैक्षणिक संस्थान बंद करना हो, या फिर ट्रकों की एंट्री करना हो। ट्रकों की एंट्री पर पूरी तरह से बैन कर दिया गया है। जो जरूरी सामान लेकर ट्रक आ रहे हैं सिर्फ उन्हीं की एंट्री है, जिसकी वजह से आम जनता को एक बार फिर से मुसीबत में डाल दिया है, क्योंकि जाम की स्थिति से लोगों को जूझना पड़ रहा है। अगर आज की ही मैं बात करूं, आज सुबह कालिंदी कुंज पर पांच किलोमीटर लंबा जाम लगा हुआ था, जिसकी वजह से जो नौकरी पेशा लोग हैं अपने ऑफिस में समय पर नहीं पहुंच पाए। यानी कि चाहे कुछ भी मुद्दा हो, चाहे वो किसानों का मुद्दा हो, किसान आंदोलन हो, चाहे वो प्रदूषण हो, कोरोना हो, आम जनता पिसती है और आम जनता पिसती ही रहेगी। हालांकि इन सब के बावजूद हालात सुधरते नजर नहीं आ रहे हैं। धुंध और हवा की गुणवत्ता खराब होने के चलते लोग बीमार पड़ रहे हैं। कुछ लोगों को सांस लेने में दिक्कतें आ रही हैं, आंखों में जलन भी हो रही है। ऐसी कई शिकायतें हमें देखने के लिए मिल रही हैं। दिल्ली एनसीआर में भी तेजी से बढ़ रहे प्रदूषण के चलते इलेक्ट्रॉनिक दुकानों पर एयर प्यूरिफायर का अहम विकल्प जो है वो उभरता हुआ नजर आ रहा है। दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, गाजियाबाद, फरीदाबाद में हवा की गुणवत्ता लगातार बहुत खराब बनी हुई है। इन शहरों में प्रदूषण बढ़ने के पीछे मुख्य वजह पंजाब, हरियाणा, uttar pradesh में पराली जलाना, पटाखे, पावर प्लांट और वाहनों से निकलने वाले धुएं को बताया जा रहा है।
पंजाब में, हरियाणा में और जो एनसीआर के राज्य हैं उनमें ये पराली जब किसान जलाते हैं तो सारा प्रदूषण दिल्ली में हो जाता है। तो दिल्ली में जो प्रदूषण होता है उसके लिए केजरीवाल जी ने पंजाब को दोषी ठहराया है। उन्होंने कहा है ये पंजाब के किसान पराली जलाते हैं जिससे दिल्ली प्रदूषित हो जाती है। हरियाणा के किसान भी इसके लिए जिम्मेदार हैं, बाकी राज्यों के भी जो आसपास के राज्य हैं उसके कारण दिल्ली प्रदूषित होता है। हम राजनीति आज नहीं कर रहे हैं क्योंकि राजनीति करने का दिन नहीं है, मगर मन में ये प्रश्न उठता है, अगर पंजाब में पराली जलाने से पंजाब के किसान दिल्ली को प्रदूषित कर रहे हैं, हरियाणा में पराली जलाने से हरियाणा के किसान दिल्ली को प्रदूषित कर रहे हैं, तो आप बताइए सबसे ज्यादा प्रदूषण कहां होना चाहिए? पंजाब में होना चाहिए। हरियाणा की हवा की क्वालिटी सबसे खराब होनी चाहिए, मगर सबसे ज्यादा खराब क्वालिटी हवा की कहीं है तो वो दिल्ली की है। दिल्ली की हवा की क्वालिटी सबसे खराब है, पंजाब की इतनी खराब नहीं है। जो रेस्पॉन्सिबल है उसकी हवा की क्वालिटी इतनी खराब नहीं है, मगर दिल्ली की हवा की क्वालिटी खराब है। तो कहीं ना कहीं दिल्ली की हवा में प्रदूषण के अलावा राजनीति भी तो है, तभी तो हवा में गंदगी है, कुछ ना कुछ गड़बड़ तो है।
तो बंधुगण, आज इसी पर हम चर्चा करेंगे बिना राजनीति किए हुए पराली के ऊपर। और देखिए, हम तो राजनीति नहीं कर रहे हैं, मगर सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत विशेष विषय रखा है। सुप्रीम कोर्ट ने पिछली बार भी और आज भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा, सुप्रीम कोर्ट आहत हुई और सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये जो टोपी ट्रांसफर का काम है ये बंद करिए कि एमसीडी रिस्पॉन्सिबल है, फलाना रिस्पॉन्सिबल है, बाकी रा, सारे राज्य रिस्पॉन्सिबल है। ये टोपी ट्रांसफर का काम नहीं होना चाहिए, ये शिफ्टिंग ऑफ ओनस ये उचित नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट ने पिछली बार तो बहुत जोर से अरविंद केजरीवाल जी की सरकार को डांट लगाया।
बिहार में यूपी का, हरियाणा का जो रोल है, जो राजस्थान का रोल है, उसे देना पड़ेगा। तो दिस इज ए पॉसिबल, सबका अलग अलग रोल है। पंजाब का रोल इसमें यह है कि पंजाब के अंदर जब पराली जलती है और हवा का रुख अगर उत्तरी होता है तो वो हवा का रुख से अभी तक सारे जो एनालिसिस आ रहे हैं उसका इंपैक्ट दिल्ली में आके पड़ता है। जहां तक वो बार बार बात कर रहे हैं कि पंजाब में धुआं जलता है, दिल्ली क्यों प्रभावित होता है, ये मैं बार बार यही बात करता हूं कि एक शब्द है एयर सेड, और बीजेपी के लोगों को नहीं पता है तो पर्यावरण मंत्री जी को एक मीटिंग बुला करके उनको समझाना चाहिए कि एयर सेट क्या होता है। पंजाब में अगर वो कोई गतिविधि होती है उसका इंपैक्ट यहां तक आता है। दिल्ली की जो भौगोलिक बनावट है, यहां जो भी चीजें आती हैं वो आकर के कटोरे जैसे चीजें आके जम जाती हैं, यहां पर आकर के स्टेगनेंट हो जाती हैं, ठहर जाती हैं, जिसका इंपैक्ट दिखता है। तो इसलिए जो ये सारी चीजें हैं, मुझे लगता है बीजेपी हर चीज पे पर्दा डाल के भागना चाहती है। मुझे लगता है कि हर राज्य को अपना रोल निभाना चाहिए और केंद्र सरकार को अपना रोल निभाना चाहिए। जब अगर पराली के गलाने का समाधान है और जितना पैसा केंद्र सरकार दे रही है तो उसको ये डायरेक्शन देने में क्या प्रॉब्लम है कि इस पैसे को पराली के छिड़काव में सरकारें खर्च करें? प्रॉब्लम कहां है?
दिल्ली एनसीआर में हवा दम घोटू हो चुकी है। वायु प्रदूषण लगातार बढ़ता हुआ जा रहा है, जिससे लोगों को परेशानी हो रही है। अब शाम का समय है, लेकिन आप देख सकते हैं कि जो पॉल्यूशन की छटा है वो अभी भी दिख रही है। अगर हम यहाँ से थोड़ी दूर पर देखने की कोशिश करेंगे तो एक धुंध दिखाई देगी और ये वो स्मॉग है, जो धूल है वो छड़ है, ये वो कण है, उसके वायु प्रदूषण के कण हैं, जिससे लोगों को परेशानी हो रही है। और लगातार दिल्ली एनसीआर में, चाहे नोएडा हो, ग्रेटर नोएडा हो, हर जगह वायु प्रदूषण जो है वो लगातार बढ़ रहा है। अगर आज मैं ग्रेटर नोएडा के एक्यूआई की बात करूं तो वो आज भी 300 के पार है, जो कि लोगों को परेशानियों को बढ़ा रहा है। अगर हम बात करें एहतियात के तौर पर कि सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से क्या एहतियात के तौर पर कदम उठाए जा रहे हैं, तो ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण ने साफ तौर पर कहा है कि 4 दिन तक किसी भी तरह का कंस्ट्रक्शन हो उस पर रोक लगाई गई है, डीजल जनरेटर पर रोक लगाई गई है। इसके अलावा जगह-जगह पर उनके द्वारा छिड़काव किया जा रहा है, यानी कि जो वायु प्रदूषण को रोकथाम को लेकर के कदम उठाए जा रहे हैं वो युद्ध स्तर पर हैं। लेकिन उसके बावजूद भी अभी जो वायु प्रदूषण है वो कम होने का नाम नहीं ले रहा है। कैमरा पर्सन विजय यादव के साथ भूपेश प्रताप सिंह।
तो ये था पॉल्यूशन पर पराली और सियासत का असर किस तरह से हो रहा है।
पॉल्यूशन पॉल्यूशन हर जगह है, लेकिन सॉल्यूशन होता हुआ नजर नहीं आता है। ऐसे में आम जनता के सामने विकल्प यही है कि हम खुद से ही एक कदम आगे बढ़ाएं, बढ़ते प्रदूषण को रोकने में जरूर कोशिश करें। सरकारें काम कर रही हैं, सुप्रीम कोर्ट लगातार सख्ती दिखा रहा है, लेकिन इस देश का जिम्मेदार नागरिक होने के नाते हमें भी अपने कदम उठाने हैं और बढ़ते प्रदूषण के खिलाफ एक्शन लेना है। तरीका कोई भी हो सकता है, बस फैसला आपका है। आज के इस एडिशन में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।